मित्रों, सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामना देना चाहता हूँ। ये जीवन को उत्सव माना गया। क्यों माना गया? इसका अर्थ जो है होली में प्रकट होता है। ये जो होली होते हैं ये ये बताते हैं कि जीवन में रंग उड़ाना है, जीवन में मस्ती करनी है, जीवन को celebration करना है। ये होली कैसी शुरुआत हुई, किसने शुरुआत किया, इसका पीछे का कारण क्या है, ये बात उतनी महत्वपूर्ण है नहीं। जैसे भी इसका, जिसने भी, जहाँ से भी इसका शुरुआत हुआ हो, जब हम किसी आदमी को देखते हैं रंग उड़ाते हुए, मस्ती करते हुए, celebration करते हुए, तो ये पर्व जो है ये हमको ये ज्ञान देता है कि जीवन एक उत्सव है, इसको जीना है, इसमें निराश नहीं होना है, परेशान नहीं होना है, सीरियस नहीं होना है, इसको गंभीरतापूर्वक नहीं लेना है, इसको बजाना है, इसको गाना है, इसको नाचना है, इसको पीना है। तो ये बात जो है हमारी बहुत ऐसे चार्ट पर है वो बताते हैं। ऐसी होली एक खूबसूरत पर्व है, हमको ये संदेश ये देती है। मगर ये जो होली होती है ये वर्ष में एक बार आती हैं, मगर हमारा पूरा ही जीवन होलीमय होना चाहिए, होलीमय होना चाहिए। क्योंकि जीवन अगर ऐसा ही है तो क्यों इसको एक ही दिन करना है ना। जीवन जीवन अगर celebration करने के लिए है, मस्ती के लिए है, तो क्यों ये अवसर हमको चूकना है। एक क्षण के लिए भी, एक दिन के लिए भी, चाहे जो कुछ भी जीवन में आए, परेशानी आएगी, झंझट आएगा, तो भी आधारभूत सिद्धांत इसका जो है वो हमें भूल नहीं जाना चाहिए। तो मित्रों, ये जीवन क्या है, कैसे ये उत्सव है, इसको हम जानेंगे, इसके पर हम विचार करेंगे। तो जीवन किसके लिए बना है, जीवन होने का कारण क्या है, जब हम इसके पीछे जाएंगे तो हमको बहुत सारी बात जो है मालूम पड़ेगी। किसी भी चीज़ को अगर आप देखो तो वो वो चीज़ होने का कुछ कारण होता है। जैसे एक घड़ी होती है तो वो घड़ी होने का कारण क्या है, क्या है कि वो टाइम बताती है। एक कार है, कार के होने का कारण ये है कि उसमें चढ़ना है।
ऐसे बहुत सारी चीज़ हैं जिसका पीछे कारण होता है। तो अगर हम देखें कि ये जीवन जो है आदमी का, इसका क्या कारण है, तो हमको ये मालूम पड़ेगा कि इसका कोई कारण है नहीं। क्योंकि अगर कोई कारण होता तो आदमी नहीं मरता, है ना। तो इसका एक ही कारण होएगा तब कि इसको जीना है, इसको पीना है, इसमें डूबना है, इसको उत्सव मनाना है। क्योंकि अगर जीवन में कोई अर्थ होता, कोई सीरियसनेस होता जीवन में, तो क्या होता कि आदमी का डेथ नहीं होता, है ना। आदमी कभी भी नहीं मरता और आदमी एक मशीन जैसा होता जो कुछ करने के लिए वो बना हुआ होता। मगर आदमी जो है फ्री होता है, फ्रीडम में वो जीता है, फ्रीडम में वो जन्मता है, तो उसके पीछे कोई उद्देश्य नहीं होता। तो उद्देश्य हमारी सोसाइटी बना देती है, हमारा संस्कार बना देता, हमारा शास्त्र बता देता। मगर सीधे ही अगर देखें जीवन का कि कोई उसमें उद्देश्य होता नहीं है, कोई गंभीरता उसमें होती नहीं है। तो हम आदमी को देखेंगे पहले, क्योंकि जीवन आदमी ही नहीं है, जीवन फूल भी है, पेड़ भी है, जानवर भी है, आकाश भी है, पृथ्वी है, सभी कुछ जो है जीवन है। तो ये जीवन क्या है जानने के लिए हम किसी एक पेड़ को देखें या किसी फूल को देखें। आदमी के पास हम पीछे आएंगे तो एक जब फूल फूलता है तो उसका क्या अर्थ होता है, क्यों वो फूल फूला। जब हम देखें तो लगता है कि वो फूल फूलने का कोई प्रयोजन है नहीं। वो इसीलिए नहीं फूलता कि कोई आदमी आए और मुझे जो है टिप कर ले जाए और किसी मंदिर में चढ़ा दे, तो इस उद्देश्य से वो नहीं फूलता। कोई भमरा आए जो है मेरा रस चूस ले, इस उद्देश्य से भी वो नहीं फूलता। जैसे जंगल में भी फूल फूलते हैं, तो उस फूल फूलने का कोई और उद्देश्य नहीं होता, वो एक खुद ही एक उद्देश्य होता है। तो एक फूल क्यों फूला, पहले फूला ही क्यों, ये देखे हैं। तो फूल फूलने में क्या है, एक सुंदरता है, एक आनंद है, है ना, वो सुवास उड़ाता है। तो वो सुंदरता क्यों बनी, क्यों वो प्रकट हुई, फूल का प्रकटीकरण क्यों हुआ? उससे पहले कि वो जो बोट है, बीज था, वो क्या होने के लिए पैदा हुआ था, उसको देखें। तो जब वो बीज रूप में था, वो क्या होने के लिए बना था, फूल फुलाने के लिए, है ना। जब वो उसका बोर जो है बड़ा होगा और उसे फूल फूलने लगेगा, तो उसका होने का जो है अर्थ पूरा हो जाएगा, है ना। फूल फूल जब फूल फूल के वो सुवास उड़ाएगा तब उसका जीवन जो है पूर्ण हो जाएगा। तो एक समय के बाद वो जो है ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उसने जो है अपना काम जो है कर दिया है। वो फूल फुलाना था, वासना आकाश में फिजानी थी, तो उस उद्देश्य से वो फूल फूला था, है ना। तो अब देखिए कि फूला ही क्यों वो, लगता है कि वो किसी का किसी के होने के आनंद में वो फूल फूला है, है ना। वो फूल किसी के होने का उत्सव मना रहा है। किसके होने का, उसको हम परमात्मा बोलते हैं, जो चारों तरफ से फैला हुआ चेतना का विशाल सागर है। तो वो चेतना है, है ना। तो वो चेतना और जो परमात्मा है उसके होने के कारण क्या हो जाता, एक उत्सव हो जाता आसपास, है। तो उस उत्सव के कारण जो है फूल फूलता, पेड़ उगता, आदमी होता, जानवर होता, सभी कुछ जो होते हैं वो उस परमात्मा होने के उत्सव के रूप में होते हैं। परमात्मा है, ये चमत्कार है, है ना। परमात्मा का होना इससे भी चमत्कार ये है कि वो सत्य है, चित्त है, आनंद है। तो ऐसा एक आनंदमय होश में जो परमात्मा का होना है वो हो गया, उसका होना है, ये बहुत चमत्कार है। अब ये चमत्कार घट गया तो उस चमत्कार के आधार पर उसके आसपास जो है उत्सव और जो नृत्य का आयोजन है। तो जीवन यही है, परमात्मा का उपस्थिति है। परमात्मा का उपस्थिति के कारण जो है चिड़िया बनती, वो गीत गाती, नदियाँ और जो सागर है वो कलकल करता है ना, आकाश में मेघ गरजते, तो बहुत सारी घटना घटती है। आदमी पैदा होता, आदमी गाता, आदमी नृत्य करता, तब बहुत जानवर जो है खुश हो जाते। तो ऐसा है कि परमात्मा का होने का जो उपस्थिति है, उस उपस्थिति के कारण माहौल जो है एक संगीतमय हो जाता है, है ना। ये ऐसी बात है जैसे आपका घर में जो घर का मूली है, है ना, तो वो कहीं बाहर गए तो बहुत दिनों बाद जब घर में आएंगे तो उनके आने के कारण क्या हो जाएगा, घर में आपका एक खुशहाली हो जाएगी, है ना। आप पार्टी मना लेंगे, सभी सदस्य जो है खुश हो जाएंगे। मगर जो मूली है वो किसी के अंदर जाकर किसी को खुश नहीं करेगा, है ना। जो सदस्य है उनको खुश करने के लिए वो और कुछ नहीं करेगा, उसका होना ही क्या हो जाएगा, सभी के लिए एक उत्सव हो जाएगा, है ना। हाँ, जैसे बेटे होते हैं छोटे छोटे, हमारे भी ऐसे कभी कभी हम घर आ जाते हैं तो इतना खुश हो जाते हैं, उनको खुश कराने के लिए मैंने कुछ करना नहीं पड़ता है ना। मेरा होना ही उनके लिए एक माहौल बन जाता खुशी का, आनंद का, और वो खुशी से मगन हो जाते, नृत्य करने लगते है ना। तो परमात्मा होने के कारण ऐसा ही क्या हो जाता कि आसपास सभी चीज़ जो है मंगलता से और उत्सव से भर जाती। तो उसी के कारण जो है ये अनेक किस्म का जो है रंग बिरंगी जीवन जो है पैदा हो गया, जहाँ नृत्य चल रहा होता है, संगीत पैदा हुआ होता है, फूल फूल रहा होता है, चिड़िया गा रही होती है, है ना। एक आकाश शून्य हो जाता है, बहुत सुंदर सुंदर दृश्य दिखाई पड़ जाते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा चमत्कार है। परमात्मा एक कलाकार बोला है, इसीलिए परमात्मा को नटराज भी बोला है। परमात्मा ऐसा कलाकार है कि उसके होने के कारण चीज़ें अपने आप बनने लगती है, है ना। हम आदमी ऐसे ही पैदा हुए, पेड़ ऐसे ही पैदा हुए, तो परमात्मा कुछ करता नहीं है, उसके अंदर जाकर उसको बनाता नहीं है, मगर उन्हें उसको होने के कारण जो है चीज़ें जो है निर्मित हो जाती है। जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया ना, कैथलिक एजेंट जैसा है परमात्मा, वो कुछ करता नहीं है, अपने आप चीज़ जो है हो जाती है। जैसे आकाश में बिजली कड़कती है और जो है आ, जल बरसता है, तो जल बनने के लिए वो बिजली कुछ करती नहीं है। जब आप जल को देखोगे उसके अंदर बिजली नहीं पाओगे, उसके अंदर आप हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पाओगे, मगर बिजली नहीं कड़केगी तो जल भी नहीं बरसेगा। तो बिजली का होने के कारण ही वो पानी पैदा हो जाता है, वो करता कुछ नहीं है, है ना। ऐसे ही परमात्मा है तो उसको होने के कारण जो है एक माहौल बन जाता है, है ना, और चीज़ें जो है नृत्य करने लगती है, संगीत पैदा हो जाता है। जैसे आपने सुना है ना, जैसे शिव होते हैं, शिव के आसपास जो है नंदी भृंगी बहुत सारे अच्छे बुरे लोग जो है पैदा हो जाते हैं और जो है उनके होने के कारण जो है उत्सव मना लेते हैं, है ना। तो ऐसे परमात्मा के होने के कारण बहुत किस्म के जीव आदमी पैदा हो जाते हैं और जो है वो एक आ, संगीत पैदा हो जाता है, ऐसा होता है। तो अब आदमी के पास हम आएंगे तो आदमी क्यों परेशान है फिर?
तो ऐसा है कि आदमी ने इस रहस्य को जाना नहीं है। और क्या हो गया कि आ, आदमी के पास एक माइंड हो गया, एक बुद्धि हो गई आदमी के पास, और वो बुद्धि इसलिए दी थी, मिली थी कि उस बुद्धि के कारण वो उस रहस्य को जाने, है ना, उस परमात्मा को जाने। उस उस रहस्य को जानने के लिए बुद्धि बनी थी, मगर आदमी ने क्या कर लिया कि उस बुद्धि से अपने को खुद अलग बना लिया, अपने को ही उसने परमात्मा बना लिया, है ना, अपने को भी अपने को ही उसने कर्ता बना लिया। कर्ता कोई नहीं था, परमात्मा भी कर्ता नहीं था, उसका होने के कारण चीज़ें पैदा हुई थी, तो उसके होने के कारण बुद्धि भी पैदा हो गई और आदमी बना। मगर ये हो गया कि आदमी की जो बुद्धि है वो बुद्धि ये मानने लगी कि मैं करता हूँ। तो इसी कारण जो होता है वो आदमी परेशान में पड़ जाता है, क्योंकि वो जीवन को फिर एक उद्देश्य बना लेता है। जब बुद्धि अपने को कर्ता मानेगी तो वो एक काल्पनिक संसार खड़ा कर देगी, जहाँ पर वो जीवन का उद्देश्य बना लेगी, कुछ इस कारण उद्देश्य है, जीवन है, ये ये बोलेगी। और फिर फिर उसके लिए वो क्या करेगी, ये पाने के लिए ये ये करना है ये बोलेगी, और क्या अच्छा है क्या बुरा है ये भी खुद ही सोच लेगी, है। तो परमात्मा का नियम अलग है, मगर ये बुद्धि अपना नियम बना लेगी और जो है जीवन को एक अपना एक अर्थ दे देगी, है ना। तो इस कारण से आदमी के साथ ये हो गया। आदमी बहुत श्रेष्ठ प्राणी था, अगर वो बुद्धि को उसने परमात्मा के रहस्य को जानने के लिए लगाया हुआ होता तो बहुत अच्छा हो जाता था, मगर वही बुद्धि आदमी को जो है दुश्मन भी हो गई, मित्र भी हो सकती थी, वो दुश्मन कैसे हो गई कि वो बुद्धि खुद को ही परमात्मा मानने लगी, अर्थात खुद को ही कर्ता मानने लगी और जीवन का अपना अर्थ देने लगी। <laughs> जीवन क्या है इसमें वो अपना अर्थ वो बुद्धि खुद देने लगी, और कैसा जीना है, क्या करना है, ये क्यों हुआ, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो ये सब बात जो है ये बुद्धि ही निर्मित करने लगी। तो जब ये करेगी तो क्या हो जाएगा कि जीवन उत्सव नहीं होगा फिर, <laughs> है ना। क्योंकि जीवन उत्सव होने के लिए तो हमने अकर्ता होना था, क्योंकि परमात्मा भी कर्ता नहीं है। तो ये समझना था हमको कि उसके होने के जो उपस्थिति है, जैसे हम अपने शरीर को भी देखें, सभी कुछ celebration के लिए होता है। आवाज़ मिलती है गाने के लिए, आँख मिलती है सुंदर सुंदर दृश्य देखने के लिए, कान मिलता है अच्छे अच्छे चीज़ों को सुनने के लिए, बुद्धि मिलती है समझने के लिए। तो जो कुछ भी हमारे पास इंद्रियां है वो सभी क्यों है? देखे तो सभी यही बात जानने को लिए है कि आनंद है, उत्सव है, है ना, उत्सव है, सीरियसनेस नहीं है। जीव है हम हमारे पास, हम टेस्ट लेते हैं, खाना खाते हैं ना हम, तो खाना खाना क्या है? मस्ती करना तो है ना, है ना? भूख को मिटाते हैं, प्यास को मिटाते हैं। ये जल पानी पीना क्या है? पानी पीना मस्ती होने के लिए है, अभाव को मिटाने के लिए। तो जो कुछ भी हमारे पास है, जो हम खाते हैं पीते हैं, है ना, खुश होते हैं, वो सभी चीज़ जो है एक उत्सव के लिए ये चीज़ सब बनी है। मगर बात ये बिगड़ गई कि हमारी बुद्धि ने उस रहस्य को नहीं जाना, जीवन के रहस्य को, और अपना ही एक जीवन को खड़ा कर दिया और अपना ही एक अर्थ उसमें डाल दिया। तो खुद ही एक जीवन बना लिया और खुद ही उसमें फंस गए। जैसे मकड़ी होती है, खुद ही एक जाल बना लेता ताकि दूसरे जीवों को उसे फंसने फंसाने के लिए, ताकि वो खा सके। मगर बाद में ये हो जाता, उसी जाल में वो खुद ही पड़ जाती। इससे ही क्या हो गया, हमारी बुद्धि ने कुछ अपने ही हिसाब से एक जीवन बना लिया, जहाँ पर सभी अर्थ अपना डाल दिया, तो काल्पनिक संसार खड़ा कर दिया। क्यों किया कि ता, ताकि हमको मज़ा आ जाए, है ना। तो मगर ये हो गया कि उसी जाल में हम खुद पड़ गए। तो मित्रों, इस जाल से बाहर आके जो परमात्मा के रहस्यमय उसका होना है, उसको आप जानना चाहेंगे तो ध्यान करना भी अच्छा होगा। मेरी प्राइवेट गाइडेड meditation की वीडियो आपको ये जानने में मदद कर सकती हैं। उसके लिए आप, आप जो है मुझे बात कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक और नंबर दिया हुआ है। Thank you.